Hello everyone this is Sonam hope you are doing well at home तो आज का जो टॉपिक मैं लेके आई हूँ, वो डबल एल साउंड वर्ड्स लेके आई हूँ। अब देखो, जैसा कि बच्चे शॉर्ट साउंड वॉवल वर्ड सीख चुके हैं, ठीक है? ए और एन भी आई होप अब बच्चे करने लग गए होंगे, ठीक है? तो पेरेंट्स कुछ पेरेंट्स का अभी भी ये है कि मैम थोड़ा अभी भी डाउट बच्चों को है। तो देखिए वो डाउट क्लियरेंस जो है वो एक्सरसाइजेस से होगा। exercise आप पर्टिकुलरली कराते रहेंगे हर एक उसका तो बच्चे को वो टॉपिक इजीली क्लियर होता रहेगा, ठीक है? Double L sound words vowel के पीछे जब डबल एल लग जाता है तो वो कैसा साउंड करेगा, वो हम आज बच्चों को यहाँ पर सिखाएँगे, ठीक है? तो वॉवल्स हमें हम सबको पता है कितने होते हैं, पाँच होते हैं ए ई आई ओ यू तो पहला ए साउंड वाला सीख लेते हैं ए डबल एल तो जब वॉवल ए ए के पीछे डबल एल लग जाता है तो ये कैसा साउंड करता है? ऑल कैसे साउंड करता है? ऑल जैसे मैंने बोला टी ए डबल एल तो ए डबल एल तो ऑल साउंड करता है टी किस साउंड करता है? ट। तो ट ऑल टॉल ऐसे आप बच्चों को सिखाइए। ठीक है, जैसे अगर मैंने बोला बी ए डबल एल तो ब all ball F A double L तो फ all fall C A double L क ऑल कॉल तो कई सारे ऐसे लेटर्स वर्ड्स होते हैं जो आपको बच्चों को सिखाने हैं, जैसे एच ए डबल एल ह ऑल हॉल है ना? काफ़ी सारे होते हैं, आप बच्चों की बुक में भी देखेंगे तो आपको वहाँ पे भी मिलेगा। ठीक है, अब देखते हैं ई साउंड जब ई साउंड आता है डबल एल के पीछे का साउंड करता है एल का साउंड करता है एल जैसे अगर मैं बोलूँ B E double L bell T E double L तो ट L tell F E double L फ L fell C E double L स L sell H E double L ह एल हेल। ठीक है, काफ़ी सारे ऐसे वर्ड होते हैं, अगर मैं पी के पीछे लगा तो प L pell. D E double L ड एल डल। ठीक है तो काफ़ी सारे वर्ड्स होते हैं जो आप E double L A double L से कर सकते हैं। इसके बाद आता है आई।
तो आई किस साउंड करता है? ई। डबल एल लग जाएगा तो एल। ठीक है, जैसे मैं बोलूं टी आई डबल एल ट इल टिल, ब इल bill, F I double L फ इल fill, N I double L न इल nil, H I double L ह इल hill, P I double L प इल pill, D I double L ड इल डिल। ऐसी जैसे एन के पीछे एन आई डबल एल न इल nil, के I double L ले लो, के I double L क इल किल। तो काफी आप बनाते रहोगे तो आप बनते जाएँगे, है ना। तो इसके बाद जो आता है ओ साउंड। अगर मैं बोलूं डी ओ डबल एल तो डॉल, डॉल। सिर्फ एक यही होता है जो अलग से साउंड करता है, ठीक है, बाकी ओल साउंड करता है, ओल। अगर मैं बोलूं टी ओ डबल एल तो toll, R O double L roll, F O double L foal, P O double L pole, है ना। तो काफी कुछ भी बना सकते हैं आप, होल, मोल, पोल, है ना। उसके बाद आता है यू। तो देखिए यू वाले जो होते हैं इसमें दो साउंड आते हैं। ये मैं आपको समझा रही हूँ, आपको बच्चों को नहीं बताना है, आप दोनों में से कोई से भी बच्चे को कराइए, ठीक है। वैसे तो ऊ होता है उल, पर अल भी आप कह सकते हैं क्योंकि यू अ साउंड करता है। हमने बच्चों को सिखाया है यू अ साउंड करता है, ठीक है। तो आप अल सिखाइए या उल सिखाइए। तो अगर जैसे मैं बोलूं N U double L null, ये नल होगा, नुल नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं बोलूं एफ यू डबल एल तो ये फुल होगा, फुल, बुल, पुल।
है ना? और जैसे अल वाले हैं तो जी यू डबल एल तो ये हो गया गल। ठीक है? तो काफ़ी सारे ऐसे लेटर्स होते हैं जो आपको बच्चों को सिखाने हैं वर्ड्स उनसे जिनसे बन रहे हैं वो सिखाना है। इसके अलावा जो मैं आज एक exercise लेके आई हूँ, वो मैं exercise लेके आई हूँ आर्टिकल्स पे ही, है ना? तो आर्टिकल्स पे आपको कैसे बच्चे को कराना है, क्या आपको देना है, ठीक है? एक न्यू टाइप की exercise है जो आपको बच्चों को करानी है। ये है tick right on correct and wrong on incorrect one ठीक है? अब देखिए राइट मतलब जो सही है उन पे आपको राइट टिक लगवाना है और जो गलत है उन पे रॉन्ग टिक लगाना है। जैसे मैंने लिखा हुआ है अ कैट तो ये क, सी है। सी वॉवल नहीं होता है, उसके आगे क्या आएगा? बच्चों से पूछिए। बच्चों को पता है वॉवल है तो एन वॉवल नहीं है तो ए तो ये राइट है, इसके आगे टिक। एन बैट तो ब। बी क्या है? वॉवल नहीं है, लेकिन उसके आगे एन लगा हुआ है तो ये रॉन्ग हो जाएगा। एन आउल ओ बिल्कुल ये सही है राइट करेंगे। एन एप्पल ये भी सही है ए क्योंकि वॉवल होता है। Then N tree ये बिल्कुल रॉन्ग है, क्यों? क्योंकि टी क्या है आपका वॉवल नहीं होता है। अ जग ये राइट करोगे आप। एन आइस आई वॉवल है, बिल्कुल इसके आगे टिक करेंगे। अ अर्बन तो अ मतलब यू यू क्या है आपका इसमें? बताओ यू इसमें है वॉवल। वॉवल के आगे क्या लगाते हैं? एन, लेकिन इसमें अ लगा हुआ है तो ये हो गया रॉन्ग। ठीक है तो पेरेंट्स ऐसी काफी सारी चीजें हैं जो हम बच्चों को सिखा सकते हैं। छोटी छोटी वर्कशीट आप घर पे बना सकते हैं, है ना। देखिए ये मैं आपको दिखा दूं कि मैंने अपने स्टूडेंट्स के लिए कितना कुछ बनाया हुआ है। ये मैं घर पे ही अपने हाथ से ही बनाती हूँ, है ना। ये देखिए एक और exercise है मैच the following की, डबल एल साउंड वाले वर्ड्स पे। ठीक है, डबल एल साउंड वाले वर्ड पे ये भी आप बच्चे को करा सकते हैं। जैसे मैंने बेल बनाई हुई है तो ऐसे में मत पूछिएगा, ऐसे में पूछिएगा। ठीक है, ये क्या है? B U double L bull. ये तब जब बच्चा ये करने लग जाएगा, ये जब बच्चा पढ़ने लग जाएगा अच्छे से, then आप ये exercise कराइएगा। ठीक है, जैसे B U double L bull, तो ये मैंने बुल बनाया हुआ है। W A double L wall, तो वॉल मैंने ये बनाई हुई है। B E double L bell, ये मैंने बेल बनाया हुआ है। W E double L well, well बनाया हुआ है। D O double L doll, मैंने डॉल बनाई है। F I double L fill, ये फिल हो रहा है, देखो वाटर फिल हो रहा है इसमें।
H I double L hill ये देखिए हिल पहाड़ी बनाई हुई है। F U double L full ये वाटर फुल है देखो। B A double L ball ये बॉल है है ना? तो इस टाइप से आप छोटी छोटी एक्सरसाइजेस बच्चों को अगर देंगे तो बच्चे को इजीली आएगा, है ना? ये देखिए, ये सारे मैंने बनाए हुए हैं। Write the names of pictures इस टाइप से आप बच्चे को कराएँगे तो बिल्कुल बच्चे को आएगा। exercise से ही बच्चा सीखता है। कोई भी टॉपिक बच्चे को कैसे क्लियर होगा, वो रटना नहीं है, रटाना नहीं है बच्चे को, वो बच्चे को exercise से क्लियर होता है। मैच the following दे दीजिए, राइट the names दे दीजिए, ठीक है, what comes after दे दीजिए, what comes before दे दीजिए। इसके अलावा आप क्या दे सकते हैं, जैसे मैंने ये exercise आपको बताई थी, आर्टिकल्स की exercise मैंने बताई थी, फिल इन the blanks बच्चे को दे दीजिए। इस टाइप से आप देंगे तो बच्चे का जो डाउट है वो बिल्कुल क्लियर होगा। तो आज के लिए पेरेंट्स इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी अपनी अपलोड करूंगी। प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.